ना रटने की कोई टेंशन है, ना है याद करने का डर। अब सब कुछ है ब्रेन में प्रैक्टिकल है ये एडुमंत्रा का असर।
अब मैथ्स हो या कोई न्यूमेरिकल, मैं झट से सॉल्व कर जाऊँगी, क्योंकि मेरे पास है एडुमंत्रा, मैं सक्सेसफुल बन जाऊँगी। edumantra, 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 edumantra. मैं फोन भी चलाऊँगी और अच्छे मार्क्स लाऊँगी, क्योंकि मेरे पास है एडुमंत्रा, मैं सक्सेसफुल बन जाऊँगी। मैं फोन भी चलाऊँगी और अच्छे मार्क्स लाऊँगी, क्योंकि मेरे पास है एडुमंत्रा, मैं सक्सेसफुल बन जाऊँगी।
ना रटने की कोई टेंशन है, ना है याद करने का डर। अब सब कुछ है ब्रेन में प्रैक्टिकल है ये एडुमंत्रा का असर।
अब मैथ्स हो या कोई न्यूमेरिकल, मैं झट से सॉल्व कर जाऊँगी, क्योंकि मेरे पास है एडुमंत्रा, मैं सक्सेसफुल बन जाऊँगी।
सो दोस्तों हेलो नमस्ते सलाम, मैं हूँ यहाँ का होस्ट और आपका दोस्त rajiv pandey। स्वागत करता हूँ आपके फेवरेट edumantra 11 12 science में। और आज हम लोग करने वाले हैं sets का एक्सरसाइज नंबर 1.3। सो उसके लिए अच्छा in the in the series kamal karte ho pandeyji series. सो ये जो सीरीज है सिर्फ बेसिकली NCERT से डील करेगी। और, और देखो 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 यस। सो चलिए, सो भैया फटाफट फटाफट एक बार फिर से आपको बता दूं, जल्दी जल्दी शेयर कर दो बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग। तो फटाफट शेयर करो और सब लोग फटाफट फटाफट अपने दोस्तों को बुला दो ताकि हम लोग चालू कर सके, है ना। और थैंक यू गाइस, मैं देख, देख पा रहा हूँ कि आप लोग बहुत अच्छी तरीके से लगे पड़े हो 11th स्टैंडर्ड में सॉल्व करने के लिए। अ, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है आप लोगों का, तो thank you, thank you so much. Yes, good afternoon everyone, good afternoon. Hmm, so कैसे हो आप लोग भाई, ये बताओ पहले। और भैया नाम नहीं पढ़ पाऊँगा तो थोड़ा वो माफ कर देना, बिकॉज देखो दूर की नज़र जो है ना वैसे भी मेरी बहुत वीक है, तो थोड़ा वो आप लोग संभाल लेना। एंड देन स्टार्ट। चलिए स्टार्ट कर दें, चलिए स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं विद द फर्स्ट स्लाइड। और इसमें से हमने लास्ट टाइम जो, आ, इसके पहले वाला जो एपिसोड हुआ उसमें क्या-क्या पढ़ा था वो थोड़ा देख ले। सो, आ, हमने types of, sets में, types of sets में ये तीन चार टाइप के sets किए थे, कौन कौन से? अब हमारे पास हो गए empty set, finite set, infinite set, equal set, singleton set और यूनिट सेट और इक्विवेलेंट सेट। सो ये छह टाइप के sets हमने पढ़े थे, है ना, बराबर है। अब क्या करेंगे हम लोग, इसके आगे का कुछ sets पढ़ेंगे, और ये नहीं पढ़ा हो किसी ने देखा नहीं तो जाके जरूर देख लेना इसके पहले वाला पार्ट टू जो था, ये, ये सीरीज का kamal karte ho जो pandeyji सीरीज जो चल रहा है उसका sets का पार्ट टू जरूर देख लेना। ओके <clears throat> चलो, यस, जेईई सब कुछ पहले धीरे धीरे बेसिक पढ़ना is most important दोस्तों। देखो जब हम भी पढ़ते थे ना तो हमको लिंक नहीं मिलता था कि हाँ भाई टेंथ से जब इलेवेंथ में गए तो भाई कुछ समझ में नहीं आता था। रीजन क्या था, लिंक नहीं था, बेसिक नहीं पता था। लेकिन अब तुम लोग को मैं बेसिक से लेके जा रहा हूं तो वो बहुत अच्छी बात है कि मैंने जो फेस किया वो आप लोग फेस ना करो, है ना। सो वो जर, जरूर करेंगे हम लोग। ओके चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब आज हम लोग करेंगे subsets, proper set, superset, power set and universal set, ये आज हम लोग करेंगे। So let us start types of set में आगे वाला जो है वो है अपने पास सबसेट। ओके, सो सबसेट में अब देखो कोई भी ए एंड बी एक सेट uh, है। If all the elements of set A, मैं लिख देता हूं थोड़ा, मैं लिख दूं आपके लिए एग्जाम्पल, एग्जाम्पल अगर लिख सकूं तो मैं बताऊंगा कि एग्जाम्पल अगर लिख दूं, तुम्हारे पास सेट ए है जिसमें ए बी सी डी और ई है। सेट बी में अगर हमारे पास लिख दिया मैंने बी ई, सो देखो यहां पे, यहां पे देखो all the elements of set B, B और ई है, ए में बी और ई है। So all the elements of set B is an element of set A, then B will be subset of set A. B will be subset of set A. तो अब सबसेट का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। What is subset? Subset means if all the elements of uh, one set is an element of another set, then that first वाला set is subset of second वाला set. तो ध्यान में रखना, मतलब B का जो एलिमेंट है B और E is an element of A, that is A, B, C, D, E. So इसका हर एक एलिमेंट इसमें A में प्रेजेंट है, इसका मतलब B is subset of set A. अब अगर मैंने ऐसा लिखा B is subset of set A, so B के जो एलिमेंट्स है उसको हम B से डिनोट करेंगे और A के जो एलिमेंट्स है उसको सारे को A से डिनोट करेंगे। ओके, तो ये ध्यान में रखना, एग्जाम्पल था, वैसे ही मैं ले सकता हूं एग्जाम्पल X और Y के फॉर्म में। सो X अगर लिखूं कि वन टू थ्री फोर, अगर Y लिखूं मैं y is equals to zero one two three four five six. So इसमें क्या है, all the elements of set X is an element of set Y, one two three four, Y में है ना one two three four. So set X का हर एक एलिमेंट सेट Y में है।
इसका मतलब X is subset of Y, X is subset of Y. Okay, so ये सारी चीजें हमको समझ में आ गई होंगी। यस, किटू, कफाले, जेईई सारे कुछ प्रिपेयर करेंगे, बट उसके पहले मैं आपको बता दूँ कि आ, सारे जो बेसिक्स हैं वो जानने जरूरी है। तो मुझे लगता है कि NCERT पढ़ना बहुत ही जरूरी है। ओके ओके, चलो आगे बढ़ जाते हैं। तो सबसेट समझ में आ गया होगा। ओके, अब आगे मैं देखूँ तो आगे नोट कुछ है इसके subsets के बारे में। So the Q is set of rational number, so R is set of real numbers, बराबर है। तो हमको मालूम है कि रियल नंबर्स के अंतर्गत ही ये रैशनल नंबर आते हैं। इसका मतलब Q is subset of R, means rational number is subset of R. Irrational number is also a subset of R. T is what? Irrational number is also a subset of R. Whole number is also subset of R. तो ये सब सारी चीजें आप लोग धीरे-धीरे पढ़ना, सब लोग समझ जाओगे एक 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 चीज। अब देखो इसमें एक एग्जांपल दिया है, if A is a subset which include all divisors of 56, okay, divisors of 56, and B is a set all prime numbers of 56, okay, divisors of 56, prime numbers of 56. So अगर मैं A और B लिखूं, मैं A और B अगर यहां पे लिखूं, सो देखते हैं, ओके, सो 56 कौन कौन से टेबल में जाता है वो सब इसमें आएगा A में। सो लिखूं मैं 56, सो A में क्या क्या आएगा, A यहां लिख देता हूं, चलो। सो डिवाइजर्स ऑफ 56 इसमें दिया रहेगा तो बेटर है, नहीं दिया, चलो तो हम लोग लिखते हैं डिवाइजर्स ऑफ 56। 56 कौन कौन से टेबल में जाएगा, 1 के टेबल में, सो 1, 2 के टेबल में, यस, तो 2, 3 के टेबल में 3 1 जा नहीं जाता है, 3 1 जा 3, 2 एंड 6 नहीं जाएगा, 4 के टेबल में 4 1 जा 4 4 जा, सो 4, 6 के टेबल में 6, 6 नहीं जाएगा, 7 के टेबल में 7 8 जा 56 मीन 7, 8 के टेबल में 8 जा 56, फिर 9 के टेबल में नहीं जाएगा, 10 के टेबल में नहीं जाएगा, 11 12 13 और कौन से टेबल में जाएगा वो, आ, 56, आ, तो 23 आई थिंक थिंक सो, इसका हाफ विल बी 20, uh, 56 मीन्स, uh, 28, वो जो भी रहेगा इसमें का वो सब, uh, फिर एक लास्ट वाला 56 तो हो गई। अब, अब मैं बोलूं कि बी जो सेट है हमारा, बी किधर है, B is a, B is a set of all prime numbers of 56। So prime numbers of 56, prime numbers अगर मैं इसमें डालूं 56 का, प्राइम फैक्टर्स होगा वो, प्राइम फैक्टर्स एक्चुअली।
ओके, सो टू वन जा टू, बराबर, टू टू जा फोर, टू फोर जा सिक्सटीन, टू वन जा टू, टू टू जा टू सिक्स जा, देन टू थ्री जा, देन थ्री वन जा। इट मीन्स टू एंड थ्री, बराबर है ना। बी में क्या आएगा, टू एंड बी में क्या आएगा, प्राइम फैक्टर्स मतलब two and three. So numbers in the prime factors of 56, so 2 and 3, ये 2 एंड 3 ये इसमें है कि नहीं, 3 है, uh, टू वन जा टू, टू वन जा टू टू जा फोर, टू फोर जा सिक्सटीन, देन टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो 3 के लेवल में जा रहा है, 3 भी आएगा बेटा, 3 इज ऑल्सो, uh, देखो 56, 3 वन जा थ्री, ट्वेंटी सिक्स नहीं, तो क्या कर रहा हूं, ओके थोड़ा देख लेते हैं क्या प्राइम फैक्टर्स गलत निकाला, ये क्या किया है, देख लेते हैं, देख लेते हैं। 56, एक मिनट, ओके, हम्म, सो 50 क्या है, 56, टू, टू टू जा फोर, टू एट जा सिक्सटीन, ओहो एट जा सिक्सटीन, वो देखो जरा, सो टू वन जा टू फोर जा टू सेवन जा एंड सेवन वन जा, so two and seven, so two and seven, obviously two भी है सेवन भी है बी में, so B is subset of A, B is subset of A, तो ये ध्यान में रखना जरा। ओके चलो आगे बढ़ जाते हैं, ये समझ में आ गया होगा सा-, सारे लोगों को। अब यहां पे एक नोट ऐसा है, ए दिया है बी दिया है, सो बी में क्या दिया है, x such that x is an odd natural number less than 6। So less than 6 natural number कौन कौन से हैं, लेस देन 6 नेचुरल नंबर लेस देन 6 कौन कौन से हैं, 1 2 3 4 5, लेस देन 6। बट इसमें क्या है, ऑड है, कैसा है ऑड, ऑड मींस 1 एंड 3 एंड 5। सो इसमें क्या आएगा, बी वाले, ये बी वाले में 1 3 एंड 5, बराबर है। अब मुझे ये बताओ, ए में 1 3 5 है, बी में भी 1 3 5 है, इसका मतलब ऐसा हो गया, जरा ध्यान से देखना क्या है, all the ELEMENTS OF SET A is an element of set B। जब सेट ए का देखो वन थ्री, वन थ्री फाइव, सेट में बी में भी 1 3 5, so A is subset of B, B का भी हर एक एलिमेंट ए में प्रेजेंट है, so A is subset of B, B is subset of A, है ना। बी का भी हर एक एलिमेंट ए में प्रेजेंट है, तो B is also subset of A. इसका मतलब A is subset of B, B is subset of A, it means A will be equals to B. ये कब ट्रू होगा, जब A इक्वल टू बी होगा। सेट जब जब दोनों इक्वल रहता है तब एक दूसरे का सबसेट दोनों रहते हैं। ओके, तो ये ध्यान में रखिएगा। ओके, अब देखो जरा फिर से एक बार, ए का जो हर एक एलिमेंट है बी में है, ओके, बी का हर एक, सो ए का हर एक एलिमेंट बी में है, इसका मतलब A is subset of B. B का हर एक एलिमेंट ए में है, मतलब B is subset of A, वो भी लिख दिया। अब इसका जब भी, भी ऐसा होगा so A will be equal to B, दिख रहा है 1 3 5 1 3 5, so A will be equal to B. So this is one of the properties, major properties. जब ए बी से बी का सबसेट, बी ए का सबसेट, तो A will be equals to B. अब आगे देखते हैं, ए इज इक्वल टू दिया है A E I O U and B is A B C D दिया हुआ है। Then A is not a subset of B. A, अब देखो ए मैं लिख दूं यहां पे, ए is what, ए देखो जरा, A E I O U, A E I O U, and B में देखो, बी में क्या दिया हुआ है, A B C D, A B C and D. अब ए का हर एक एलिमेंट इधर प्रेजेंट है क्या? नहीं, दिस इज वॉवेल्स, तो आई भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो A is not a subset of B, B is also not a subset of A, so not a subset मतलब B is not subset of A, and यहां पे A is also not subset of B. तो ये ध्यान में रखना, नॉट सबसेट का ये साइन है और ये क्या है, सबसेट का साइन है। ओके, ध्यान में रखिएगा, एक एक एक, एक चीज एकदम अच्छे से अगर मुझे समझ गया थियरी, एक बार एक बार अच्छे से समझ गया, तो मुझे नहीं लगता कि एग्जाम में जो क्वेश्चंस आते हैं या फिर क्वेश्चन जो अब हम लोग सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज में, वो भी समझने, ये फंसने वाले हैं। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब हम लोग पढ़ेंगे कौन सा, proper subsets के बारे में। अभी तक subsets क्या पढ़ा दोस्तों, सबसेट ये पढ़ा, देखो देखो जरा ध्यान में रखना, अगर मैं ऐसे लिखूं A is A B C and B is A B C, ऐसे लिख दूं मैं, A is also A B C, B is also A B C. It means A is subset of B because all the elements of A is an element of B, and B is also subset of A. B is also subset of A. So इसका मतलब क्या है कि, uh, all the elements, because all the elements of B is an element of A, इसमें it means B is also, uh, subset of A. So यहां पे A is equals to B है, ये सबसेट के लिए पढ़ा हमने। अब proper subset, every, uh, every, uh, this proper subset is subset. Okay, every proper subset is subset, but every subset is not a proper, proper subset. ये सबसेट है बट proper subset नहीं है। proper subset का मतलब क्या होगा? अब यहां पे मैं देखूं तो 1 2 3 है, बी में देखूं तो 1 2 3 4 है, इसका मतलब A is proper subset of B. Proper subset का मतलब यह है बी में कम से कम ए से एक एलिमेंट ज्यादा होना चाहिए। All the elements of A will be the element of B, but B का कम से कम, बी में कम से कम एक एलिमेंट ए से एक्स्ट्रा होना चाहिए।
ओके, ध्यान में रखना। So this type of sets are proper subsets, ध्यान में रखो ये। Okay, every proper subset is a subset, है ना, but every subset is not a proper subset. This is a subset but it is not proper subset because, uh, हम लोग को कंडीशन क्या है प्रॉपर सबसेट के लिए कि कम से कम एक एलिमेंट बी में एक, एक ए का एक्स्ट्रा होना चाहिए। ओके, तो ये ध्यान में रखिएगा प्रॉपर सबसेट का मतलब। So notation of proper subset is C और नीचे ये, और सबसेट का क्या था, सिर्फ सी था, ध्यान में रखिए, ये सब बातें हैं बहुत इंपॉर्टेंट। अब super subset, superset, superset. अब A is subset of B, A is proper subset of B, so B is what? B is superset of A. जब A is a subset of B, A is proper subset of B, then B will be superset of A. B क्या है? Superset बोलते हैं A का। ओके, सो ये ध्यान में रखिए, इस, ये इतना सब जो था ना, अगर ये हमने पढ़ लिया तो भाई काम खत्म। ओके, यस, आ, इसमें क्या है, इसमें इक्वल सेट नहीं आएँगे। प्रॉपर सबसेट में क्या होगा, इक्वल सेट नहीं आएँगे, और subsets में क्या होगा था, इक्वल सेट्स भी आ सकते हैं और proper subsets भी आ सकते हैं। ओके, तो ये थोड़ा ध्यान में। चलिए, मैं देख पा रहा हूं आप लोग बहुत अच्छी तरीके से पढ़ रहे हो, देख रहे हो, बहुत अच्छी बात है दोस्तों। ओके, कन्वे करना सारे लोगों को कि भाई मैथ्स बहुत अच्छे से डीप में पढ़ रहे हैं हम लोग, है ना। <clears throat> चलो आगे बढ़ते हैं, इंटरवल्स के बारे में सोचते हैं, इंटरवल्स के बारे में पढ़ते हैं थोड़ा सा। सो, मैंने बोला, देखो जरा यहां पे <clears throat> देख लेते हैं, एक क्वेश्चन इधर से इधर से उठाता हूं मैं। देखो, A and B belongs to real number. मुझे ये बताओ, अगर मैं, अ, ऐसे लिखता हूं sets को, देखो जरा, x belongs to R, x such that x, uh, x is a natural number. पहले नेचुरल नंबर का कंडीशन लेके आपको बताता हूं जरा, तो ध्यान में आएगा आपको। X belongs to natural number, x is equals to, uh, x is equal to 2 into x, ऐसा मैंने लिख दिया, 2 into n, and n belongs to, and n belongs to natural number, n belongs to natural number, ऐसा मैंने लिख दिया। तो ये तो तुम लोग सिंपली लिख दोगे, टू वन जा टू, एन के जगह पे पहले 1, तो टू वन जा टू, एन के जगह पे 2 डाल दे तो टू टू जा फोर, एन के जगह पे 3 डाल दे तो टू थ्री जा six, and so on. These are multiple of what, 2। ये तो लिख दिया। बट अगर ये नेचुरल नंबर के जगह पे मैं आर लिख दूं, रियल नंबर, तो कैसे लिखोगे भाई, लिखोगे कैसे इसको? इसलिए ये इंटरवल वाला कंडीशन जो है ना, वो हम लोग ने सेट में पढ़ना है। जब रियल नंबर आता है तब sets कैसे लिखें, तो वो इस प्रकार लिखेंगे। देखिएगा जरा, अब देखो जरा क्या बोला है, A and B both belongs to what, real number. A and B both belongs to what, real number. ये क्या है, रियल नंबर को बिलोंग कर रहा है।
A is greater than B, कोई फर्क नहीं पड़ता। Then the set of real number y is equals to a less than y less than b। अब मेरे को कैसे लिखेंगे, ये पूरा y है, ये पूरा y है। अब y को कैसे रिप्रेजेंट करोगे भाई, ये तो रियल नंबर है, रियल नंबर दो नंबर्स के बीच में इनफाइनाइट रियल नंबर्स है, तो कितना लिख पाओगे, कैसे लिखोगे? सो भाई ऐसे लिखेंगे, देखो जरा क्या करेंगे। इसका मतलब ये b तो इंक्लूड, a और b तो इंक्लूडेड नहीं है। मैं लिखता y is less than a, इसका मतलब a भी इंक्लूडेड नहीं है। अगर इक्वल टू आता तो a included होता है, बट यहाँ पे लेस देन दिया है तो a included नहीं है, मतलब a नहीं है, इसलिए ये देखो खाली दिया है गोल करके, इसमें भरा है क्या कुछ नहीं ना, तो मतलब a खाली है। तो इसको लिखेंगे कैसे हम लोग, देखो जरा। सो ओपन, ओपन है मतलब ये इधर तक नहीं है तो ओपन इंटरवल है। इसको अगर इक्वल टू आता तो क्लोज इंटरवल बोलते हैं। यहाँ पे क्या है, लेस देन है ए, मतलब ए इंक्लूडेड नहीं है, ए इंक्लूसिव नहीं है, तो क्या बोलेंगे, ओपन इंटरवल। क्या बोलेंगे उसको, open, open interval. So this y is open at a and open at b also, less than b है ना। सो इसको कैसे लिखेंगे, राउंड ब्रैकेट में। क्या लिखेंगे, राउंड ब्रैकेट में, राउंड ब्रैकेट ओपन इंटरवल के लिए। ओपन इंटरवल मतलब वो एडेड नहीं है, वो इंक्लूसिव नहीं है। सो ए से बी तक, ए से बी तक सब रियल नंबर्स, लेकिन ना तो ए इंक्लूडेड है ना तो बी इंक्लूडेड है, तो A is not inclusive, B is also not inclusive, ध्यान में रखना। ओके, अब आगे देखो जरा, एक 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 चीज देखेंगे ना तो मेरे को लगता है बहुत इजी होने वाला है दोस्तों, बहुत इजी होने वाला है। देखो वापस से, अगर मैं बोलूं यहां से यहां तक, मतलब वन से लेके टू तक, all real number x such that x belongs to real number and x is in between, x is in between greater than one less than two. अब इसको मैं कैसे लिखूंगा भाई, ये तो क्या है, सेट बिल्डर फॉर्म है, इसको मेरे को लिस्टिंग फॉर्म में लिखना है तो कैसे लिखेंगे, तो लिस्टिंग फॉर्म में मत-, मैं बता देता हूं। यहां पे वन इंक्लूडेड नहीं है, टू भी इंक्लूडेड नहीं है, इसका मतलब अगर मैं नंबर लाइन पे इसको रिप्रेजेंट करूं तो क्या होगा, ओपन वन के इधर भी ओपन, वन के इधर भी ओपन एंड टू के इधर भी क्या है ओपन, और इनके बीच में का सब रियल नंबर्स, बराबर है। मतलब वो वन और टू इंक्लूडेड नहीं है, इनके बीच का सारे real numbers, but one and two is not included in that real number. So इसको लिस्टिंग फॉर्म में कैसे लिखेंगे, राउंड ब्रैकेट में वन से टू तक, राउंड ब्रैकेट में means open interval. So x is, x belongs to one से लेके टू तक सारे रियल नंबर्स। ओके, मजा आ गया। यस, यही सुनना था कि sir very easy, very clear and मजा आ रहा है। सो, हर एक चीज अगर मेरे को लगता है कि क्लियर होते रहे आपके साथ में तो मजा आएगा भाई। मैथमेटिक्स समझना ही है, जब तक नहीं समझोगे तब तक मजा नहीं आएगा, है ना। बहुत सारे ऐसे हैं। अब सेकंड वाला चीज देखते हैं, थोड़ा अल-, वापस से अलग सा देखते हैं। अब देखिए जरा वापस से बना दिया इन लोग ने, वेरी गुड। अब देखते हैं इसको, मुझे क्या दिया है देखो जरा, देखो x such that x is greater than equal to a but less than b। A से b मतलब x is greater than equal to a but less than b। अब मतलब इक्वल टू आया, लेस देन इक्वल टू आया, मतलब a भी इंक्लूडेड है, b भी इंक्लूडेड है, तो देखो डार्क कर दिया इन लोग ने, है ना, मतलब a भी है और b भी है। सो, इसको लिखेंगे कैसे लिस्टिंग फॉर्म में, तो मैं बता दूं जब इंक्लूसिव है, ये एक्सक्लूसिव तो था नहीं, इंक्लूसिव है, है वो। सो, क्या हो गया, क्लोज इंटरवल बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं, close interval. Close interval square shape के ब्रैकेट से डिनोट करते हैं। So this is square shape के ब्रैकेट में ए से लेके बी तक, और बी तक भी, बी भी इंक्लूडेड है इसलिए स्क्वायर ब्रैकेट में। तो बहुत इजी हो गया है ना, बहुत इजी हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। अब देखो, अब एक साइड ओपन रहेगा, एक साइड क्या रहेगा, खुला हुआ रहेगा, ओपन रहेगा और एक साइड बंद रहेगा। इसका मतलब क्या हो गया, देखो इसमें देखो, ये देखो क्वेश्चन देखो, x is greater than और equal to a but less than b। इसका मतलब a तो इंक्लूडेड है इसलिए डार्क कर दिया, लेकिन b is not included. A के इधर क्लोज इंटरवल, b के इधर क्या है, ओपन इंटरवल। A इंक्लूडेड है, b इंक्लूडेड नहीं है। सो, कैसे लिखेंगे इसको लिस्टिंग फॉर्म में, स्क्वायर इंक्लूडेड है तो स्क्वायर ब्रैकेट में a, ये इंक्लूडेड नहीं है तो राउंड ब्रैकेट में b तक। X belongs to real numbers from a to b. So x is, इसका मतलब क्या हो गया, x is greater than equal to a but less than what b. Simple, एकदम सिंपल। चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, लास्ट वाला जो है वो भी देख लिया जाए इंटरवल्स के बारे में। यहां पे मैं देखूं तो कैसा दिख रहा है, x is greater than a but less than b, मतलब a is included in this. A क्या है, एक a is open है a के इधर, तो a is not included, मतलब रियल नंबर्स a से आगे वाला बट b तक, b तक लेस देन और इक्वल टू b मतलब b तक है। So open at a but closed at b, so b को डार्क कर दिया। सो इसको लिस्टिंग फॉर्म में a से मतलब a is not included तो राउंड ब्रैकेट में, और b इंक्लूडेड है तो स्क्वायर ब्रैकेट में, काम खत्म। So all real numbers greater than a but less than and equal to what b, greater than a but less than equals to b। तो एक एक चीज अगर दिमाग में बैठ जाए तो मुझे नहीं लगता भाई छोड़ पर एक भी क्वेश्चन हम छोड़ेंगे ना। अब देखते हैं पावर सेट के बारे में। अब मुझे ये बताओ, कोई अगर मैं एक ये दे दूं, अगर मैं आपको लिख के ही बता देता हूं सो बेटर होगा, देखना जरा। एक सेट है हमारे पास, सेट कौन सा है बेटा, ए अगर एक सेट ले लिया मैंने, उसमें लिख दिया टू फोर, है ना। सो दो एलिमेंट्स है, दो एलिमेंट्स है, number of elements of set A will be what? 2, that is n लिख दिया मैंने इधर, यहाँ पे क्या लिख दिया? एन लिख दिया। सो, ये दो एलिमेंट्स है अगर, तो इसको, इसको एन डिनोट कर दिया। तो इसको मैं कितना ये subsets बना सकता हूँ, इससे इसके कितने subsets हो सकते हैं? सो ए लिख के बताता हूँ। एक तो empty set is subset of every set, so subsets are, यहाँ पे लिखना subsets ऑफ ए। देखो, ओहो, subsets of, of A, okay. So empty set is a subset of every set, empty set is a subset of every set. तो इसका एक तो एम्प्टी सेट आएगा, फिर ऐसा आ सकता है कि 2 हो एक सेट में तो भी वो उसका सबसेट हो सकता है, या फिर ऐसा सेट जिसमें 4 हो तो भी तो उसका सबसेट हो सकता है, या फिर दोनों 2 4 हो तो भी उसका क्या हो सकता है, सबसेट हो सकता है। Means these are the subsets of A. तो कैसे पता चला 1 2 3 4, क्यों भैया क्यों पता चला? तो number of elements 2 raise to number of elements. So number of subsets अगर मैं बोलूं, number of subsets of A will be equal to 2 raise to number of elements. तो यहाँ पे 2 रेस टू कितना एलिमेंट्स था इसको, 2, सो 2 रेस टू 2 is what 4। तो देखो 4 बन गया है ना, बहुत इजी। सो ये चीजें ध्यान में रखना। अब ये, ये सेट था, इसका ये subsets है, ये subsets का जो सेट बनेगा ना उसको बोलते हैं पावर सेट। क्या बोलते हैं? Power set. A set which contains all the subset of A will be the power set of A. So A यहाँ पे दे दिया, these are the subsets of A. So अगर मैं बोलूं power set of A तो क्या आएगा बेटा? इसको, अ, देख लो, मैं इधर लिख देता हूं, थोड़ा सा दूर तो जगह मिल जाएगी। चलो, सो अगर मैं बोलूं कि पावर सेट ऑफ ए मुझे लिखना है, so subset, uh, uh, power set of A will be the set which contains all the subsets of A. इसका मतलब क्या होगा, पहले एम्प्टी सेट, फिर 2, फिर 4, फिर 2 comma 4. So this set contains all the subset of A. That's why this set is known as what? Power set of A. A set which contains all the subsets of A is a power set of A. Yes, power set of A is collection of all the subsets of A. Okay, so ध्यान में रखना, ऐसा सेट जो सब सेट, सबका ये ऐसा सेट जो ए का सारे subsets कंटेन करता है, वो सबसेट को, वो सेट को हम क्या बोलेंगे? पावर सेट ऑफ ए। तो ध्यान में रखिए, वही दिया है, a collection of all the subsets of set A is called the power set of A. It is denoted by P of A. In P of A every element is a set. हर एक एलिमेंट देखो क्या है, सेट है कि नहीं है? ये सेट सब सेट ही है ना। तो पावर सेट ऑफ ए में हर एक एलिमेंट क्या होता है, सेट होता है। ध्यान में रखना ये बात।
वही दिया है जो एक एक्सप्लेन किया है। Number of, uh, elements of power set of A, मतलब number of elements, uh, number of subsets of A. Number of elements, अगर मैं बोलूं number of elements of power set of A will be equals to number of subsets of A, subsets of A. तो ध्यान में रखना ये बात। ओके, सो ये बहुत सिंपल हो गया, सारे लोगों को समझ में आ गया होगा मेरे हिसाब से। ओके, वापस से एक बार, वापस से एक बार देख लेते हैं इसको। ए दिया है two comma four, subsets of A अगर मैं लिखूं तो क्या होगा, एक तो एम्प्टी सेट, नहीं तो टू वाला, नहीं तो फोर वाला, नहीं तो टू फोर वाला, दोनों। So these are the subsets of A. ये subsets को कंटेन करने वाला जो सेट है that is power set of A. एक बार फिर से देख लिया हमने। सो, ये सबसेट को जो सेट कंटेन करता है that is power set of A and it is denoted by P of A. So इसके नंबर ऑफ एलिमेंट्स कैसे पता चलेंगे, तो जितने subsets होंगे ए के उतने ही एलिमेंट्स होंगे पी ऑफ ए के। तो वही लिख दिया, number of elements of P of A is number of subsets of A. So वो कैसे निकालते हैं, number of element, number of, uh, subsets of A, number of subsets of A. ये इधर क्या लिखोगे, number of subsets of A. अच्छा ये नंबर ऑफ एलिमेंट्स था। Okay, so number of elements of A is two, है ना, एक दो। So number of subsets of A will be two raise to N, two raise to number of elements of A, so that is two raise to two, that is four, तो फोर आया, इसलिए इसका पावर सेट ऑफ ए का जो एलिमेंट्स है वो चार है। ओके, चलो फटाफट एक बार, अ, यूनिवर्सल सेट अब देख लें, उसके बाद में हम इसको, अ, इसका क्वेश्चन चालू करें। So a set which contain, अब देखना जरा मैं एग्जांपल दे दूं। ए में क्या है, ए बी, बी में क्या है, ए सी डी, सी में क्या है, E F and G. So अब एक ऐसा सेट है जिसमें all the alphabets of A, all the alphabets of English, English alphabets, X such that X is English alphabet. अब इंग्लिश अल्फाबेट क्या होगा भैया, मतलब ये सारे जो रहेंगे, यू लिख दिया मैंने अपने मर्जी से, समझ लेना इसे। सो, इसमें क्या क्या आएगा, लिस्टिंग फॉर्म में लिखूं तो ए बी सी सब जेड तक बराबर है। अब मुझे ये बताओ, ए जो है, A is subset of U, A का हर एक एलिमेंट यू में प्रेजेंट है, यस प्रेजेंट है, so A is subset of U. B का हर एक एलिमेंट यू में प्रेजेंट है, so B is subset of U. C का हर एक एलिमेंट यू में प्रेजेंट है, C is subset of U. इसका मतलब हर एक जन का बाप इज व्हाट यूनिवर्सल सेट है ना। ये सारे जो sets निकले हैं वो यूनिवर्सल सेट से ही निकले हैं ना। सो मतलब इन सबका बाप कौन है, सबका मालिक एक, that is universal set. So universal set का मतलब समझ गया, a set which contains all the elements of all the sets, given sets, a set which contain all the elements of the given sets, so it is universal set of the given set. So now इसका, इसमें देखूं मैं हर एक ए, बी और सी का हर एक एलिमेंट यू में प्रेजेंट है, एक्स्ट्रा भी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो, इन लोग तीनों का हर एक एलिमेंट यू में प्रेजेंट है, मतलब ये तीनों का जो मालिक है वो कौन है, यू है। इन तीनों का बाप कौन है, यू है। So U will be the universal set and universal set is denoted by what, U. So ध्यान में रखना। अगर मैं बोलूं एक, एक, आ, <clears throat> जंगल में set is, uh, set of all horses, set of all, uh, A is a set of all horse, B is a set of all donkeys, uh, C is set of all, uh, और क्या हो सकता है, टाइगर। सो ये जो है set of tiger, set of donkey, set of, uh, जो भी है horse, so these are what, ये किसमें इंक्लूडेड है, एनिमल्स में, set of all animals. So set of all animals में ये सब तीनों तो आएँगे ना। So set of all animal will be universal set of all these three sets, तो ध्यान में रखना। यस, चलो तो एक्सप्लेनेशन जो है ना, थियरी जो पार्ट है वो हमारी हो गई है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा पानी ले लूँ। पीयूष, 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 जरा पानी देना। सो एक्सप्लेनेशन पार्ट, जो थियरी का जो पार्ट था वो सारे चीजें खत्म हो गई हैं। अब, अब हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग करेंगे एक्सरसाइज। सो एक्सरसाइज, एक्सरसाइज में फर्स्ट क्वेश्चन में देखूँ, सो ट्रू और ये make the correct filling. So filling मतलब किससे, इससे, सेट और सबसेट और नॉट अ सबसेट। अब इसका मैं अगर देखूँ फर्स्ट वाला जो है 2 3 एंड 4, इसमें 2 3 4 है, यस 2 3 4, इधर भी 2 3 4 है, मींस दिस इज, इसका हर एक एलिमेंट इसमें प्रेजेंट है, तो मतलब this will be subset of this, बराबर है, सिंपल हो गया। अब इसका हर एक एलिमेंट इधर प्रेजेंट है कि नहीं, 2 3 4, 2 3 4, yes, elements of this set is an element of this set also, मतलब हर एक एलिमेंट ये सेट का इसमें प्रेजेंट है, that's why this set is subset of this set, simple. अब यहाँ पे देखा जाए तो ए बी सी, इसका ए बी सी, ए भी नहीं है भाई, इसका हर एक एलिमेंट इसमें प्रेजेंट है नहीं, so this is not a subset of this, तो नॉट अ सबसेट मतलब सबसेट को कट कर दो, not a subset of this. Okay, अब यहाँ पे थर्ड वाला देखना जरा, थर्ड वाला जरा ध्यान से, थर्ड वाला पहले तो इसको लिस्टिंग फॉर्म में लिख के देखो। X such that X is a student of the class 11th of your school. So class 11th student, okay, class 11th student in the school. अब ये, ये देखा जाए तो स्टूडेंट्स ऑफ अ स्कूल मतलब स्टूडेंट्स ऑफ स्कूल, भैया ये स्कूल में ही तो क्ला-, क्लास 11th के स्टूडेंट्स आएँगे ना, एक ही स्कूल में, इसमें फर्स्ट के भी हैं, सेकंड के भी हैं, थर्ड के भी हैं, फोर्थ के भी हैं, ले-, 11th के भी हैं एंड 12th के भी हैं, सही है ना।
हर एक क्लास के स्टूडेंट है। So this element is present in this set, that's why this is subset of this. ये जो x such that x is a student of class 11 in your school is subset of all the students in your school. All the students in the school means 11th वाले भी तो इंक्लूडेड है इसमें, means this element of this set is an element of this set, that's why this is subset of this. ये सेट जो है इसका सबसेट है। और ये बहुत सिंपल वे में आप लोग को समझ में आ गया होगा, मुझे ऐसे लगता है। हम लोगों का एग्जाम कब होगा सर? एग्जाम जो है ना, देखो अब ऑनलाइन ही होगा, 11th का भी एग्जाम ऑनलाइन ही होगा। तो बेसिकली मुझे लगता है ये सब्जेक्ट, अ, इसमें, अ, तोड़ तोड़ के ऑब्जेक्टिव टाइप में एग्जाम ले लें, या फिर लास्ट में ऐसे ही बोल दे जैसे 10th में बोला कि भाई you are passed. So surprise नहीं होने का। हम लोग किसके लिए पढ़ रहे हैं मालूम है? अपने लिए पढ़ रहे हैं। We are learning for yourself, ये ध्यान में रखना सर। ओके, हम किसी और के लिए, अ, पढ़ नहीं रहे हैं, जो पढ़ रहे हैं वो सिर्फ अपने लिए ही पढ़ रहे हैं, दूस-, किसी और के लिए नहीं पढ़ रहे हैं। तो पढ़ेंगे, दिमाग बढ़ाएँगे, दिमाग बढ़ाएँगे तो कुछ आगे फ्यूचर में कर पाएँगे, उसके लिए पढ़ना। ओके, कुछ देखो, अब मुझे, अ, बहुत सारे लोगों को ये भी बात बतानी थी, कॉमेडी तो, अ, साइड, साइड रखो, बट एक चीज आपको मैं बताना चाहूंगा कि लाइफ में अपना दिमाग को दौड़ाने के लिए पढ़ना बहुत जरूरी है। मतलब दिमाग आप, आपका अगर काम करेगा तो आप कुछ अच्छा कर लोगे अपने आप से, जरूरी है कि, अ, यस। सो जरूरी तो नहीं कि भाई, आ, कुछ एग्जाम क्रैक करने के लिए ही पढ़ा जाए, उसके लिए करते हैं, नहीं भैया, आ, वो एग्जाम क्रैक करके भी देखो, मेरे को, मेरे को लगता है ना कि सिर्फ गवर्नमेंट जॉब्स ही हैं जो सिक्योर है, ऐसा नहीं है। आप खुद भी अपना जॉब बना सकते हो, वो भी सिक्योर रहता है, है ना। सो कुछ क्रैक करने के लिए ही पढ़ाई करें ऐसा नहीं है, वो गलतफहमी है। अपना लाइफ को सही बनाने के लिए हम पढ़ाई कर रहे हैं, बस इतना ध्यान में रख के पढ़ो। क्या एग्जाम होने वाला है, क्या एग्जाम नहीं होने वाला है, उसको हटा दो। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। <clears throat> Make correct statement by filling the symbol subset और not subset in the blanks. वापस आगे वैसे ही है। सो, यहां पे मैं देखूं ये फोर्थ वाला, फोर्थ वाला क्वेश्चन देखना। X is a circle in a plane. बहुत सारे सर्कल हो सकते हैं, बहुत सारे सर्कल हो सकते हैं। वन रेडियस, इसमें रेडियस वन भी हो सकता है, रेडियस टू भी हो सकता है, रेडियस थ्री भी हो सकता है। कुछ भी रेडियस लेके प्लेन में हम लोग क्या कर सकते हैं, सर्कल बना सकते हैं, है ना। बहुत सारे ये, अ, इसमें ये सेट में सर्कल हो सकते हैं। बट इसका देखो, देखा जाए तो this is a specific circle in a plane which is with, with radius one units. मतलब ऐसा सर्कल है जिसका रेडियस वन यूनिट है। भैया ये इसका सबसेट होगा कि ये इसका सबसेट होगा? भैया ये इसका सबसेट होगा, तो ये इसका सबसेट तो नहीं हो सकता। तो क्या होगा?
Not a subset. इसमें बहुत सारे सर्कल्स हैं जिसके रेडियस वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सब है, लेकिन इसमें क्या है, a circle with radius one units. Radius क्या है, वन यूनिट्स। यहाँ पे वन यूनिट वाला भी है, टू यूनिट वाला भी है, थ्री यूनिट वाला भी है, बराबर है। सो, बहुत सारे सर्कल हैं जिनके अलग अलग रेडियस है, जिसमें वन वाला भी होगा। सो, ये देखो, ये इसका सबसेट हो सकता है, ये इसका सबसेट हो सकता है, बट ये इसका सबसेट नहीं होगा। So it is not a subset, ध्यान रखना। अब फिफ्थ वाला देखा जाए, फिफ्थ वाला, x such that x is a triangle in a plane, x is a triangle in a plane. और ट्रायंगल तो बहुत सारे टाइप्स के हो सकते हैं भैया, equilateral triangle, scalene triangle, isosceles triangle, बराबर है, आइसोसेलेस ट्रायंगल जिसके दो साइड्स इक्वल है। तो हर एक वैरायटी का ट्रायंगल इसमें हो सकता है, बट इसमें देखा जाए सो रेक्टेंगल, हमें रेक्टेंगल है तो ये इसका सेट हो ही कैसे सकता है, ये इसका सबसेट होगा क्या, ट्रायंगल रेक्टेंगल क्या नहीं, so not a subset, not a subset. बहुत सिंपल, बहुत सिंपल। आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Make correct statement by filling the symbol, ये सब सबसेट और not a subset. वापस से x such that x is a equilateral triangle in a plane. So x such that x is a equilateral triangle in a plane, equilateral triangle है मतलब सब साइड्स इक्वल है जिनके। सो this is, इसमें क्या आएगा, सिर्फ इक्विलैटरल ट्रायंगल। और इसमें देखा जाए triangle in a same plane मतलब इक्विलैटरल भी आ सकते हैं, इक्विलैटरल भी आ सकते हैं, स्केलेन भी आ सकते हैं जिसके कोई भी साइड्स इक्वल ना हो, स्केलेन ट्रायंगल भी हो सकते हैं, या फिर आइसोसेलेस ट्रायंगल भी हो सकता है जिसमें दो साइड्स इक्वल है। सो ये अगर मैं सिक्स्थ वाले में देखूँ, सो इसका हर एक एलिमेंट इसमें प्रेजेंट है कि नहीं है, यस है, इक्विलैटरल वाला इसमें है। So this is subset of this, मतलब this is subset of this. Next वाला देखो, लास्ट वाला। So x such that x is a even natural number. अब अ-, अगर इसको मैं लिखूं even natural number, so seventh वाला, ये हो गया सिक्स्थ वाला क्वेश्चन, ये seventh question, seventh question, okay. X such that x is even natural number मतलब क्या होगा, two four six eight and so on. और इसको देखा जाए तो x is an integer, integer में क्या क्या आ जाएगा, minus dot dot dot, minus two, minus one, zero, one, two, three and dot dot dot. मतलब इसका हर एक एलिमेंट इसमें प्रेजेंट है, two four six eight, yes, even natural number भी आएगा इसमें, इंटीजर में, yes. So this will be subset of this, so this will be subset of this. So जो भी ऐसे दिया रहेगा ना उसको बना के देखो, उसको एनालाइज करके देखो है या नहीं है, लिखना बराबर से, ओके। आगे देखते हैं।
नेक्स्ट वाले में examine whether the following statements are true और फॉल्स। अब देखो ये स्टेटमेंट दिया है, ट्रू फॉल्स है या नहीं है। अब फर्स्ट वाला मैं देखूं, फर्स्ट वाला क्वेश्चन अगर मैं देखूं, सो ए कॉमा बी सबसेट नहीं है ऐसा दिया है बी सी और ए का। बेटा ये बताओ मुझे, ये जो पहला, अ, एलिमेंट मुझे दिख रहा है, इसमें का एलिमेंट जो दिख रहा है ए, इसका भी एलिमेंट है, बी इसका भी एलिमेंट है, मींस इसका हर एक एलिमेंट इसमें प्रेजेंट है, इसका हर एक एलिमेंट इसमें प्रेजेंट है, तो स्टेटमेंट ये इसका सबसेट है। That's why given statement is what? False, because A comma B is subset of B, C and A. बराबर है, सबसेट है ना, क्यों नहीं है? हर एक एलिमेंट इसका इसमें प्रेजेंट था तो सबसेट था, मतलब ये स्टेटमेंट को अलग गलत दिया था हमारे पास। अब सेकंड वाले पे आते हैं, देखते हैं सेकंड वाला क्या बोलता है हमको, सेकंड वाला क्या बोलता है वो भी देख लिया जाए। A comma E, okay, is subset of, अब इसमें का मैं vowels of English alphabet, vowels in English alphabet X, so vowels is A E I O U, listing form में लिख दिया। अब ए देखो इसका जरा, ए इसमें प्रेजेंट है, E is also present in this, means A comma E is subset of A E I O U S, ऐसा है, मतलब ट्रू स्टेटमेंट है। So this statement is what? Okay, चलो आगे देखते हैं। मतलब हमको लिस्टिंग फॉर्म में निकाल के चेक करके देखना पड़ेगा, लिस्टिंग फॉर्म में निकालो, चेक करके देख लो, सिंपल हो गया। अब थर्ड वाले में 1 2 3, so it's 1 comma 2 comma 3, subset of 1 3 and 5। अगर ऐसा मैं लिखूं तो क्या हो रहा है दोस्तों, क्या हो रहा है? इसका 1 यहां पे प्रेजेंट है, इसका 2 है क्या इसमें? नहीं है, 2 नॉट देयर, मतलब क्या है, 2 is not there in this, means इसका हर एक एलिमेंट इसमें प्रेजेंट है। So that's why this is statement is false statement, मतलब ये सबसेट है ही नहीं, इसका एलिमेंट इसमें प्रेजेंट है ही नहीं। सो देयरफॉर दिस, uh, ये फॉल्स स्टेटमेंट है, बिकॉज, बिकॉज लिखना, बिकॉज स्टेट क्यू स्टेटमेंट फॉल्स है वो तो लिखना पड़ेगा। सो because this 1 comma 2 comma 3, ये जो ये है, this is not a subset, not a subset, not a subset is a true statement of 1 3 and 5। Okay, so हर एक चीज समझ गई क्यों? बिकॉज इसका 2 जो है इसमें प्रेजेंट नहीं था, इसका एलिमेंट 2 जो है इसमें प्रेजेंट नहीं था, तो ये, ये जो सेट है वो इसका सबसेट हो ही नहीं सकता, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Examine the following statement as true और फॉल्स। सो ट्रू है या फॉल्स है वो बताना है। अब मैं ये सिक्स्थ, uh, फोर्थ क्वेश्चन देखूं तो ए इसमें प्रेजेंट है कि नहीं है? यस प्रेजेंट है। So this statement, this is subset of this, मतलब ट्रू स्टेटमेंट है, सो ट्रू। ओके, आगे फिफ्थ वाला क्वेश्चन, ए इसमें बेटा मैं अगर ये बोलूं A, so A is a set, कभी सेट बिलोंग करेगा क्या? नहीं बेटा, ये क्या होता है? सेट ऑलवेज सबसेट होता है, बिलोंग एलिमेंट करता है सेट को, बराबर है। बिलोंग्स टू कब आता है? जब वो एलिमेंट होगा, तो ध्यान में रखना। So false statement, false because this set of A is a subset of A comma B comma C. और हम लोग और क्या लिख सकते हैं? A can belongs to, only A होता तो वो बिलोंग करता, बिकॉज वो क्या हो जाता है? Element. So element always belong to the set. Element क्या होता है? सेट को बिलोंग करता है। बट क्या होता है? सेट जो रहेगा, सेट दूसरे सेट को सबसेट होगा या फिर कुछ ना कुछ होगा, इक्वल सेट हो या कुछ भी सेट हो, तो वो ऐसा देखना पड़ेगा आपको। तो अब एनालाइज कर लिया हमने, फिफ्थ वाला भी हो गया। सिक्स्थ वाला देखते हैं, सिक्स्थ वाला कैसा है। इसको natural number, even natural number less than 6। So what are even natural number less than 6? So even भी है, नेचुरल नंबर भी है लेस देन 6। सो 2 है, 4 है, यही आएगा ना, even natural number less than 6। So natural number less than 6, 1 2 3 4 5, बराबर लेस देन 6। This are natural number less than 6। उसमें से क्या चाहिए? इवन वाला, तो इवन वाला मतलब 2 एंड 4, सो 2 एंड 4। अब यहां पे क्या बोला है? दिस इज सबसेट ऑफ, इसका भी मैं क्या लिखता हूं, स्टेटमेंट, ये लिस्टिंग फॉर्म में लिखता हूं, ये किसमें, सेट बिल्डर फॉर्म में दिया हुआ है कि x such that x is a natural number, x is what, natural number divides 36, which divides 36, मतलब 36 को डिवाइड करने वाला। अब तो देखो, सो 36 को नेचुरल नंबर डिवाइड कौन कौन सा करता है? 1, 1 36 को डिवाइड करता है, 2 भी नेचुरल नंबर 36 को डिवाइड करता है, 3 also divides 36, 4 also divides 36, uh, then 6 also divides 36, फिर उसके बाद में 12 थ्री जा 36, बराबर है, 12 थ्री जा 4 नाइन जा, सो नाइन, 9 भी आएगा, 9 बाद में 12, 9 बाद में 12, 4 9 जा 3 12 जा 36, देन 2 20, uh, 2 1 जा 2, 2 18 जा 18 टाइम, 18 2 जा, सो 18 भी आएगा, बराबर है, और फिर उसके बाद में 36। So these are the natural numbers 36. Okay, so these, this is a set, ये सेट है of all natural number which divides 36. So these are the natural numbers which divides 36. बराबर है। अब क्या पूछा है कि ये इसका सेट है, ऐसा बोला गया है। सो 2 भी है, 4 भी इसमें है, मतलब ये इसका सबसेट है। ये जो स्टेटमेंट दिया है ये ट्रू स्टेटमेंट है। ओके, सो मतलब हर एक चीज चेक कर करके देखेंगे, ऐसे अंदाजे नहीं बोलेंगे। यस, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड पे बहुत जरा ध्यान से देखना। <clears throat> तब तक मैं पानी पी लूं, भाई पानी आ गया। Great work, thank you guys, thank you so much. आप लोग का इतना प्यार बरस रहा है ना बस कि दिल गार्डन गार्डन हो जा रहा है। अब देखो इसमें पहले तो ये सेट जो गिवन सेट है उसको एनालाइज करो। सो वन कॉमा टू कॉमा, ये देखो सेट के अंदर थ्री कॉमा फोर दिया हुआ है, है ना, फिर फाइव दिया हुआ है। मतलब ए का जो एलिमेंट्स है, ELEMENTS OF SETS A are, अगर मैं लिख सकूं, इसको एनालाइज करो पहले। सो वन है, टू है, ये थ्री कॉमा फोर जो है एक एलिमेंट है वो सेट ए का, फिर फाइव है। These are the ELEMENTS OF SETS A. मतलब A, this one belongs to set A, two also belongs to set A, three comma four जो साथ में है करली ब्रैकेट के अंदर, this is a element of set A, मतलब this also belongs to set A, five also belongs to set A. अगर देखो अभी आगे क्वेश्चन एनालाइज तो कर लिया, अब क्वेश्चन देखते हैं हम लोग क्या पूछा गया है क्वेश्चन में। Which of the following statement is correct and why? क्यों करेक्ट है और करेक्ट है तो करेक्ट है या नहीं है वो देखो, और करेक्ट है तो क्यों करेक्ट है वो बताओ। अब देखो जरा यहाँ पे थ्री कॉमा फोर है, ये सेट के अंदर है, बराबर है, मतलब this is a set three comma four, ये सेट है क्या? Three comma four is a set of A? No, it is what element of set A. क्या है हमने देख लिया पहले ही, वो एलिमेंट है तो क्या होना चाहिए था, बिलोंग्स टू होना चाहिए था। तो यहाँ पे सबसेट दिया हुआ है, सबसेट मतलब ये पूरा सेट तो है नहीं, this is element, element. So this statement is what, false statement. False, false क्यों है? Because three comma four belongs to set A, it does not subset of set A, it is not a subset of set A. ये कब सबसेट होता? जब ये एलिमेंट के ऊपर सेट का साइन आ जाता। So this three comma four is an element, इसके ऊपर मैं सेट का साइन डालता तो ये सबसेट हो जाता सब सेट ए का। तो ऐसे लिख सकते थे हम लोग। ओके, एक्सप्लेनेशन हो गई आपकी, बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा, मैं होप कर रहा हूं। और भैया जाते जाते जरूर बता देना, ओके, अब यहाँ पे देखो थ्री कॉमा फोर एक एलिमेंट है, this is an element for the set. ये सेट के लिए ये क्या है, टोटल एक एलिमेंट है। सो, एक एलिमेंट है मतलब बिलोंग करेगा, मतलब this statement is what true statement, ध्यान में रखना। यहाँ पे मैं देखूँ तो यहाँ पे इन लोग ने कर दिया, शाणे बन गए इन लोग। अब देखो ये थ्री कॉमा फोर ब्रैकेट के अंदर दिस इज एन एलिमेंट, ये एलिमेंट के ऊपर क्या डाला है, सेट का साइन डाला है, मतलब this is a subset of A, means this is what true statement, बराबर है ना। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वन जो है, one is what element, so element तो बिलोंग करेगा ए को, so this is true statement again, बराबर है। अगर एलिमेंट है तो element belongs to that set, but set होगा तो ही सब-, सबसेट हम चेक कर पाएँगे। ओके, सो वो ध्यान में रखना। यहाँ पे वन क्या है, एलिमेंट है, तो ये सबसेट कैसे हो सकता है? So this is what false statement. इसका ओरिज-, सही कैसे हो जाएगा ये, जब हम सेट बनाएँगे वन का, जब सेट के अंदर वन आ जाएगा, एलिमेंट था ऊपर करली ब्रैकेट डाल दिया तो सेट हो गया। Set is what subset of this, set of one is subset of A, A के अंदर वो वन प्रेजेंट है। चलो आगे बढ़ते हैं। So this is correct statement. Okay, अब यहाँ पे मैं देखूँ, यहाँ पे मैं देखूँ, so one two and five, one two and five ये एलिमेंट्स है, वन टू एंड फाइव ए के, उसके ऊपर सेट बना दे तो ये सेट बन गया। This belongs to set A, इसका हर एक एलिमेंट ये वन टू और फाइव बिलोंग करता है ए को, हर एक एलिमेंट, मतलब ये जो सेट बना वन टू और फाइव का वो सबसेट होगा ए का। So this is what true statement again, बराबर है, सही है। चलो आगे बढ़ते हैं। वन टू एंड फाइव बिलोंग्स टू, अरे ये तो सेट बन गया, तो सेट कैसे बिलोंग करेगा? So this is what false statement. इसका करेक्ट स्टेटमेंट क्या आएगा? One three two and five, this all set of one two and five जो नंबर है उसका जो सेट बनेगा, दिस एलिमेंट्स का जो सेट बना वो क्या होगा, सबसेट होगा सेट ए का, बराबर है। अब यहाँ पे देखो वन टू एंड थ्री, थ्री अकेला है क्या? नहीं, ये तो एलिमेंट है ही नहीं इसमें, थ्री अकेला वाला एलिमेंट है ही नहीं। अगर थ्री अकेला वाला एलिमेंट नहीं है तो मतलब ये टोटल एक एलिमेंट है, टोटल। देखो this three comma four is a element of set A, मतलब this belongs to set A, तो थ्री अकेला तो है ही नहीं, ये टोटल एक एलिमेंट है। So this is a false statement. ये थ्री जो है इसमें है ही नहीं, थ्री अकेला है क्या? नहीं। थ्री एंड फोर टोटल मिला के एक स्टेटमेंट, एक एलिमेंट है, तो वैसा होना चाहिए था, एलिमेंट नहीं है। So this is false statement. Okay, अगर मैं ऐसा बोलूं कि वन कॉमा टू कॉमा थ्री के साथ ऐसे लिखूं थ्री कॉमा फोर, है ना, ऐसे लिखूं, so this is subset of A, this is what correct statement.
ओके, तो ध्यान में रखना एक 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 चीज। अब मैं बोलूं phi, phi is what set, this is what empty set. क्या है ये? Empty set. भैया सेट कभी बिलोंग करेगा क्या? नहीं। सेट क्या होता है हमेशा? Set is a subset. So subset of set A is a true statement and this is given statement is false. ये क्या है? बिलोंग कर रहा है। बिलोंग कभी तो ये, ये जो फाई है वो एज इन, अ, ये दिया हुआ है क्या, एक एलिमेंट, एक एलिमेंट ऐसा ए का दिया होता है, ऐसा अगर ऐसा दिया होता है ए में कि फाई सेट, फाई है, वन है, टू है, तो बिलोंग करता है, बट ऐसा दिया नहीं है। तो phi is what empty set, this represents empty set. Empty set is always a subset of every set, so this is what subset of A. So this given statement is false statement. ये गिवन स्टेटमेंट क्या था, बिलोंग्स टू कर रहा था, तो फॉल्स स्टेटमेंट है। तो ये ध्यान में रखना, this is what correct statement, this is subset. Okay, so correct statement is empty set is always a subset of every set. यहां पे करेक्ट स्टेटमेंट दिया, empty set means this is what empty set, subset of A, this is what true statement. यहां पे देखा जाए, अब मुझे ये बताओ, इसके अंदर फाई लिख दिया मैंने, ये फाई जो एलिमेंट है इसमें है क्या? नहीं है। सो दिस सबसेट होगा क्या? नहीं होगा। Is not a subset, is a true statement, is a correct statement, and therefore this given statement is what? False statement. बराबर है? यस। अब इसके बाद में ये जो टॉपिक है ना, ये जो एक्सरसाइज है, मतलब कल या परसों मैं लेके आऊंगा ओवरलैपिंग वाला, बाकी सब जो बाकी है वो धीरे धीरे एक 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 करके लेके आएंगे, एक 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 चीज पढ़ेंगे तो कोई कंफ्यूजन या कोई दिक्कत नहीं होगी बेटा। हमको इतना ज्यादा फास्ट नहीं जाना कि बाकी सब जो है ना वो भैया फंसते रह जाए, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक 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 मैं आपको ये, अ, चीजें पढ़ाना चाहता हूं कि जब भी, भी मैं एक्स्ट्रा क्वेश्चंस लेके आऊंगा तो आपको दिक्कत नहीं आएगी, आएगी। जब भी, भी आप आईआईटी का या कुछ ऐसे रेफर करोगे तो उसमें बेसिक में दिक्कत आपको नहीं आएगी। यस, विजन कोर्स भी आएगा बेटा, लॉन्च होगा जल्दी जल्दी लॉन्च होगा, you will see soon on vision course. Write down all the subsets of the following sets. अब इसके subsets लिखने हैं बेटा। ओके, अब एक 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 करके मैं बताता हूं। फर्स्ट वाला देखो, फर्स्ट वाला ए है, subsets ऑफ दिस सेट। अब पहला जब सबसेट लिखते हो ना तो क्या लिखोगे? पहला हमेशा एम्प्टी सेट, क्योंकि empty set is a subset of every set, empty set is a subset of every set, ध्यान में रखना। ओके, फर्स्ट ने नहीं दूंगा बेटा तुमको, डोंट, डोंट वरी, अभी एक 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 चीज अच्छे से पढ़ो। Okay, so empty set is subset of every set. उसके बाद में क्या आएगा? यस, ए वाला सेट। अब मुझे अगर पूछा कि सर नंबर ऑफ एलिमेंट्स इसके कैसे मिले, नंबर ऑफ subsets आपको कैसे मिले, so number of subsets will be equals to 2 raised to number of elements in set A. So ये जो सेट है इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं? एक ही है ना। नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं इसमें? एक है। So 2 raised to 1 means what? 2। So देखो एक और दो, दो मिल गया हमको सबसेट, मतलब सही कर रहे हैं। सेकेंड वाले पे, सेकेंड वाले पे जाते हैं, ए कॉमा बी। अब सर ये ए कॉमा बी लिख दिया, ए कॉमा बी लिख दिया, इसका subsets कैसे निकालेंगे? अब number of elements are 2, number of elements एक और दो, दो दिया है, दो एलिमेंट्स तो है हमारे पास। सो, मुझे अगर नंबर ऑफ subsets ढूंढना है, so number of subsets will be 2 raised to number of elements means 2 raised to 2, that is what 4, मतलब 4 subsets लिखना पड़ेगा इसका। देखते हैं 4 subsets लिखेंगे कैसे इसके। सो subsets आर, पहला क्या लिखूंगा, empty set is subset of every set, तो एम्प्टी सेट बना दिया। फिर एक ऐसा सेट जिसमें फर्स्ट एक ही एलिमेंट होगा, फिर एक ऐसा सेट जिसमें एक दूसरा एलिमेंट होगा बी, मतलब these are the subsets of this, और एक ऐसा एलिमेंट जिसमें, ऐसा सेट जिसमें ये दोनों होगा A comma B, so this is also subset of this. So ये चार subsets हो गए इसके, देखो चार ही मिलने देना हमको, बराबर है। अब थर्ड वाला करते हैं। अब फा-, ये जो है ना, ये आपको होमवर्क दूंगा लेकिन बता दूंगा, चलो कोई बात नहीं है। अब इसमें 1 2 3, 1 2 3 है, बराबर है। अगर मैं लिखूं 1 2 एंड 3, सो कितना नंबर ऑफ एलिमेंट्स है? 3। सो नंबर ऑफ subsets कितने बनेंगे? 2 raised to 3, 2 raised to 3 is what? 2 raised to 3 is 8, मतलब इसके 8 बनने हैं। देखो कैसे, देखो कैसे। सो, पहले क्या लिखेंगे? एम्प्टी सेट लिख दो, subset, subsets are, subsets are. So subsets जब मैं लिखूं तो पहला क्या लिखूंगा दोस्तों? Empty set. Empty set is subset of every set. Empty set क्या होता है? हर एक का सबसेट होता है। चलो दूसरा, पहला 1 डाल के लिख दो, फिर एक सेट बना दो जिसमें 2 लिख दो, एक सेट बना दो जिसमें 3 लिख दो, ओके। फिर एक सेट बनाओ जिसमें दो दो करके लिखेंगे, एक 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 करके लिख दिया, फिर दो दो करके 1 एंड 2, फिर क्या लिखेंगे 2 एंड 3, फिर एक बार क्या लिखेंगे 1 एंड 3, ओके। फिर क्या लिखेंगे, हो गया दो दो करके भी हो गया। अब तीनों का तीनों लिख दो, so 1 2 and 3, so these are the subsets of the given set. देखो 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 हो गए, मतलब नंबर ऑफ सबसेट सही है। अब मुझे ये बताओ एम्प्टी सेट है तो number of elements will be 0, number of elements 0 हो गया तो number of subsets will be Subsets will be 2 raised to 0, anything raised to 0 is 1. So empty set का subset will be always a empty set. Empty set का subset will be empty set. ध्यान में रखना। सब सर नाम ले लीजिए, उत्कर्ष लाइव, उत्कर्षी लाइव, भाई साहब क्या नाम लिखते हो यार। चलो बहुत टाइम, अ, मैं, अ, एक्सटेंड नहीं करूँगा because questions are many. So आगे आगे बढ़ते हैं, थोड़ा देखते हैं। How many elements of power set of A if A is phi set? अगर A phi set है सो नंबर ऑफ subsets मुझे बताओ। अभी अभी हमने पढ़ा कि नंबर ऑफ subsets कितने होंगे। इधर number of elements are number of elements of A. अगर मैं बोलूं नंबर ऑफ एलिमेंट्स एन से डिनोट करता हूं, दैट इज 1 0, कितना है? 0 है, फाई सेट है तो। So this is what phi set. तो number of elements are 0. So number of subsets will be 2 raised to 0. 2 raised to 0 means what? 1. Anything raised to 0 is 1. अब क्या बोला है? पावर सेट ऑफ ए में, पावर सेट ऑफ ए अगर मैं लिखूं तो क्या होगा? एम्प्टी सेट ही आएगा ना एक, बराबर है, एक ही, एक ही आएगा, सो एक आ गया, बराबर है। सो how many elements, तो एलिमेंट्स कितने रहने वाले उसमें? एक ही एलिमेंट रहने वाला है। So number of elements of power set of A if A is phi set is 1. जितना subsets होगा उतना उसका पावर सेट ऑफ ए में एलिमेंट होगा। सो कितना है? 1। तो वो ध्यान रखो, तो मैंने करके भी बता दिया आपको। चलो आगे बढ़ जाते हैं दोस्तों, इजी हो गया। पानी पी लूं थोड़ा सा। अब यहाँ पे जो है आप लोग को देख देख के सॉल्व करना है थोड़ा, और मैं देख पा रहा हूं कि आप लोग सही तरीके से जवाब दे रहे हो। And I will, uh, tell you that कि हाँ sanjiv sir भी, देखो हम लोग ने बहुत सारे टीचर्स को ज्वाइन किया हुआ है ये आईआईटी के लिए, और बहुत सारे कुछ करना है आप लोग के लिए, तो बहुत सारे टीचर्स को लाया गया है, गैदर किया गया है, और इसमें sanjiv sir भी आएँगे फिजिक्स लेके, कुछ पार्ट फिजिक्स का sanjiv sir भी लेंगे, कुछ पार्ट अलग-अलग टीचर्स लेंगे। यस, जय श्री राम एवरीवन। सो अलग-अलग टीचर्स लेंगे बिकॉज पोर्शन बहुत वास्ट है दोस्तों, तो बहुत सारे लोगों की ये जर्नी में बहुत सारे लोगों की जरूरत पड़ेगी। ओके, टीचर्स अच्छे अच्छे हैं आपके लिए है, आपको पढ़ना है बस। ओके चलो, थैंक्स फॉर टीचिंग अस यार। <laughs> Thank you guys, thank you. First question देखो जरा, फर्स्ट क्वेश्चन हम देखें, फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं लगभग भाई। चलो सो यहाँ पे मैं देखूँ x such that x belongs to R, x such that x belongs to R, मैं लिख देता हूँ x such that x belongs to real numbers, और रियल नंबर्स आया इसलिए ये जो हमने किया था ना वो कांड, वो इसकी वजह से है।
is greater than minus four but less than equals to six. अब ये जरा ध्यान से देखना, ये इंटरवल वाला जो पार्ट है वो जरा ध्यान से देखना, बिकॉज ये रियल नंबर्स को हम लोग, अ, सेट में डिनोट, अ, ऐसे नहीं कर पाएंगे नॉर्मली, तो कैसे लिखते हैं वो देखो। सो, मुझे अगर मैं इसका डायग्राम आपको बना के दिखाऊं, सो क्या होगा, माइनस फोर से लेके फोर तक, and four six is included, this is six, okay. तो मैंने डार्क कर दिया, आपको दिख जाए इसलिए ऐसा किया है। माइनस फोर से लेके सिक्स तक सारे, but open at minus four and close at six. So इसको कैसे लिख सकते हो, ऐसे लिख सकते हो, open at minus four means minus four से और क्लोज एट सिक्स, तो सिक्स को क्लोज कर दो, क्लोज इंटरवल, बराबर है। ये हो गया फर्स्ट वाला लिस्टिंग फॉर्म में। ये वापस से वैसे ही, मतलब ये इंटरवल फॉर्म, ओके, वैसे ही रोस्टर फॉर्म दिया हुआ है। Again we will write down this in, uh, listing form. So, uh, x such that x belongs to R and x is greater than minus 12 and less than minus 10. Okay, अब इसको मैं बोलूं तो कैसे लिखूंगा मैं, डायग्राम कैसे आएगी देखो जरा। ये हो गया number line, x is greater than 12, minus 12 मतलब open at minus 12, this is minus 12 and open at वापस less than minus 10, so minus 10 इधर आ गया, और ये दोनों की तरफ ओपन है मतलब खुला हुआ है, मतलब दोनों इंक्लूसिव नहीं है, ना तो 12 एंड ना तो माइनस टेन। सो क्या लिखेंगे, कैसे लिखेंगे इसको, this will be equals to round bracket में minus twelve because twelve is not included, round bracket में माइनस टेन तक because minus ten is also not included. तो ध्यान रखना, open at minus twelve, open at minus ten. आगे third question, x is greater than equal to 0 and less than 7. X belongs to real number, x belongs to real number but x is greater than equal to 0 but less than 12, 7. अब जरा ध्यान से देखो कैसा हो गया दोस्तों। अगर मैं लिखूं थर्ड क्वेश्चन कि x is such that x belongs to R, x is real number, x is greater than equal to 0 but less than 7. So अगर वापस से मैं नंबर लाइन ड्रॉ करूं तो क्या हो जाएगा, 0 से 7 तक, 0 से 7 तक, बट 0 इंक्लूडेड है, सो 0 को डार्क कर लो, एंड 7 इंक्लूडेड नहीं है, सो दिस या पूरा, बट 0 इज इंक्लूडेड मतलब closed at 0, so closed at 0 मतलब स्क्वायर ब्रैकेट से 0 से स्टार्ट होगा and open at 7, so round bracket में 7 तक। ओके, चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। वापस से मैं इसको बोलूं, इसको देखो इधर ही लिख दूंगा अभी, सो क्वेश्चन देख लेना। X belongs to real number, x is greater than equal to 3, मतलब 3 से 3 के इधर क्लोज्ड है, सो 3 के इधर क्लोज्ड, सो मतलब इंक्लूडेड है 3, and 4 is also included, closed at 4 also, है ना, मतलब थ्री से फोर तक। सो ये कैसे हो जाएगा, थ्री इंक्लूडेड है स्क्वायर ब्रैकेट में three and four is also included, तो स्क्वायर ब्रैकेट में फोर, खत्म। आगे बढ़ जाते हैं। अब जो हम लोग को पढ़ना है, अभी देखो, you have to write down this in intervals in set builder form. So first वाला मैंने देखा minus three comma zero, minus three comma zero, इसको कैसे लिखेंगे दोस्तों? मतलब देखो, अब देखो मैं अगर नंबर लाइन बनाऊं, सो थ्री के इधर में माइनस थ्री के इधर भी ओपन है और जीरो के इधर भी क्या है, ओपन, बराबर है। चलो, सो इसका मतलब कैसे हो गया, x such that x belongs to real numbers, x क्या है, real number, but x is greater than minus three, minus three से बड़ा but less than what, zero, बराबर है, काम खत्म। ओपन माइनस थ्री के इधर भी तो लेस देन, ये ग्रेटर देन माइनस थ्री और ये ओपन एट जीरो आल्सो, मतलब लेस देन जीरो, माइनस थ्री से जीरो तक, थ्री के इधर ओपन, जीरो के ऊपर इधर भी ओपन। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वाले पे, सेकेंड वाला। सो स्क्वायर ब्रैकेट में सिक्स से ट्वेल्व स्क्वायर ब्रैकेट तक। स्क्वायर ब्रैकेट का मतलब क्या है, closed at six, closed at six, closed at twelve, six से ट्वेल्व तक, सिक्स से ट्वेल्व तक। सो, मतलब कैसे लिखेंगे दोस्तों, x such that x belongs to real numbers, x क्या है, x belongs to real numbers but x is greater than, closed at six तो greater than equal to six but less than, वापस से ट्वेल्व तक क्लोज है तो equal to less than equal to twelve. काम खत्म, बहुत इजी हो गया, वेरी इजी क्वेश्चन। यस, एक बार समझ गया तो it's very easy question. Next one, third वाला देखो जरा, open at six closed at twelve. So कैसे लिखेंगे, डायरेक्टली लिखो x such that x belongs to real number, x such that x belongs to real number but x is six से, मतलब six is not included, round bracket में है, तो open at six, so greater than six, open at six तो ग्रेटर देन सिक्स इक्वल टू आएगा नहीं, बट क्लोज्ड एट ट्वेल्व, सो क्लोज्ड है तो इक्वल टू आ गया, लेस देन इक्वल टू ट्वेल्व, बराबर है, स्क्वायर ब्रैकेट आया तो इक्वल टू आ गया। अब ये फोर, थर्ड वाला, फोर्थ वाला देखो जरा, किधर से किधर तक, माइनस ट्वेंटी थ्री से फाइव तक। मैं इसको लिखूं तो कैसे लिख पाऊंगा, x such that x belongs to again real number, किसको बिलोंग कर रहा है, रियल नंबर्स को ही, बट x is, अब देखो स्क्वायर ब्रैकेट में माइनस ट्वेंटी थ्री मतलब इक्वल टू और greater than, greater than equal to minus twenty three, but ये राउंड ब्रैकेट में फाइव तो फाइव तक, but five is not included so less than five. काम खत्म, इजी।
ओ भाई साहब मजा आ गया है ना। अब आगे देखते हैं, what inter universal set S would you propose for the following. इसका यूनिवर्सल सेट क्या लिख सकते हो? राइट एंगल ट्रायंगल का यूनिवर्सल सेट। अभी right angle triangle set of all triangles में ही आएगा ना, सब ट्रायंगल्स में ही कोई ना कोई राइट एंगल ट्रायंगल होगा। तो इसका बाप कौन होगा? इसका बाप होगा x such that x is set of all x such that x is set of all triangles, बराबर है, सेट ऑफ ऑल ट्रायंगल्स। और भैया करली ब्रैकेट में ही सेट है तो कोई और ब्रैकेट होना नहीं चाहिए। Okay, so this is first one. Second वाला सेट ऑफ आइसोसेलेस ट्रायंगल। भैया आइसोसेलेस ट्रायंगल सब ट्रायंगल्स में ही आएगा, तो इसका बाप भी कौन होगा? सेट ऑफ ऑल ऑल ट्रायंगल्स, बराबर है। हो गया, बहुत इजी हो गया। अब ये क्वेश्चन देखो, ये आखिरी क्वेश्चन है तुम्हारे बुक का, ये एक्सरसाइज का। ए दिया हुआ है 135, बी दिया है 246, सी दिया है 02468। अब पूछा है विच ऑफ द फॉलोइंग, ये दिए में से कौन सा यूनिवर्सल सेट है ये तीनों का, मतलब ये तीनों का बाप कौन है, ये तीनों को कौन कंटेन करता है, ये तीनों किसके अंदर समाया हुआ है। भैया देख लो, देख लो, चलो। अब इसमें 1 हो गया, 2 भी है, 3 भी है, 5 भी है, 6 भी है और 0 भी है। भैया देखो 0 है, 8 भी है। सो ये सारे एलिमेंट्स जिसमें होंगे वो इन लोग का तीनों का बाप होगा, है ना। अब देखते हैं 0 1 2 3 4 8 तक, इसमें 8 है नहीं तो ये भी नहीं हो सकता, ये 5 सेट तो कतई नहीं हो सकता, ये तो सबसेट होगा सबका। अब ये 0 इसमें भी नहीं तो ये भी नहीं हो सकता। अब 0 है, 1 है, 2 है, 3 है, 4 है, 5 है, 6 है और 8 है। मतलब ये वाले में ये सारे एलिमेंट्स, ये ए बी और सी के सारे एलिमेंट्स सी वाले में है, थर्ड वाले में है। सो उसका यूनिवर्सल सेट क्या होगा इसका, ये थर्ड वाला जो होएगा वो यूनिवर्सल सेट होगा, ये गिवन sets का, ए बी सी का गिवन सेट का यूनिवर्सल सेट कौन होगा, ये थर्ड वाला, जिसमें सारे एलिमेंट्स ए के, बी के और सी के हैं। ओके, सो यहां पे, यहां पे हमारा आज का जो सेशन है, आज का जो एक्सरसाइज है वो खत्म हो गया और इतना टाइम में हमने थर्ड एक्सरसाइज भी कर ली भाई, क्या बात है, सुपर्ब, डन सर। और लाइक्स बढ़ाओ, लाइक्स बढ़ा के जाना। 65 ही हो गया, वेरी गुड, थैंक यू। और एक बात, लाइक तो भैया करते रहते हो, सब्सक्राइब सबसे करवाओ जल्दी जल्दी अपने दोस्तों से, हैं, ताकि और भी ज्यादा ऐसे ही लाइव सेशंस आते रहें, कंटिन्यूअस बढ़ते रहेगा, लाइव सेशंस आते रहेगा, मजा आएगा मुझे, है ना। तो ये शेयर करते रहो चैनल को, फटाफट सब्सक्राइब करवाओ, लाइक करवाओ, बात बाद में की करते हैं बाद में, है ना।
Thank you thank you sixty five हो गया। Thank you guys thank you ओ हो हो, चलो तो भैया शेयर करो शेयर करो शेयर करना बहुत ज़रूरी है शेयरिंग इज केयरिंग तो फटाफट शेयर करते रहो और लाइक्स चलो जितना हो सके उतना बढ़ाओ। मिलते हैं next time good bye guys good bye see you tomorrow कल वापस से सेम टाइम पे आने वाला हूँ, सबको बोलना, अपने दोस्तों को बोलना, फटाफट आ जाना। चलो bye bye have a nice day.